नमस्का दोस्तू स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज की डेट है 7 जन्मरी 2023 और 7 जन्मरी को होता है आपके प्यारे सरका जनन दिन तो आप बदाए देजिए लेकिन पार्टी मत मांगना ठीक है तो चलिए अब हम पढ़ाई शुरू करते हैं जिस फिसने मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी अब यहां पर बात पुल की आई है तो जब बात पुल की हो या किसी प्लेट फॉर्म की हो ठीक है बात अगर किसी पुल की हो या किसी प्लेट फॉर्म की हो तो उसकी लंबाई को हम रेल गारी की लंबाई के साथ जोड़ते ह अगर बात किसी ब्यक्ति की हो या किसी खंबे की हो ठीक है तो हम उसकी लंबाई को ट्रेन की लंबाई के साथ नहीं जोड़ देते हैं यही आपको इस पिस्न में याद रखना होता है तो ट्रेन की लंबाई क्या है एक सो एकत्र मीटर ठीके और क्या है पुल पुल की लंबाई कितनी है दोसो उनतीज मीटर ठीके यह तो दूरी कितनी हो जाएगी दूरी होगी इन दोनों को हम जोड़ देनी एक सो एकतर प्लस दो सो उनतीस नो एक दस साथ दो नो एक दस दो एक तीनो एक चार यहने दूरी हो गई 400 मींटर ठीक है तो जब ऐसे पसना आए कि पुल हो या प्लेट पॉम हो तो दूरी को जोड़ना है खमा हो या भक्ती हो तो दूरी को नहीं जोड़ना है इतना या रखना है ठीक अब यहाँ पर चाल चाल कितनी दीगी है 45 किलो मीटर प्रती घंटा अब हम इसको चैन्ज करेंगे किलो मीटर को मीटर में चैन्ज करेंगे तो 1000 का गुड़ा करेंगे घंटा को सेकेंड में चैनि करेंगी तो 3600 का बुड़ा करेंगी ठीके एक घंटे में 3600 सेकेंड होते हैं अब इसको सॉल्व कर लेंगे 0-0-0-0 और कुछ कटेगा नो चो कुछ 36 नो पना 45 और कुछ कटेगा नो दो दो नी 4 और दो पंची 10 यहीं कितना आ रहाएगा 25 बटे 2 मीटर पर सेकेंड यह है उस रेल गाड़ी की चाल निकल के आगई मीटर पर सेकेंड में ठीके अब हम इसको क्या करेंगे स्वाल करेंगे समय समय बराबर क्या होता है दूरी भागे चाल ठीके दूरी कितनी है दूरी है 400 मीटर पचाल है 25 बटे 2 तो 2 को हम ले जाएंगे उपर 25 से काटेंगे कितनी वार जाएगा सोला वा जाएगा तो सोला और गुड़े 2 सोला दूरी 32 ठीके तो जो रेल गारी है 171 मीटर लंबी वहां 229 मीटर लंबे पुल को 32 सेकेंड में पार कर जाएगी ठीके तो जब ऐसे पिसन आए तो आपको इस तरीके से सॉल्व करके उसका आंसर निकाल लेना है ठीके तो ऐस से ही नौलेज बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरुजी के साथ नमस्कार